तो जो राहुल जी कहते हैं ना कि नफ़रत के बाज़ार में मोहब्बत की दुकान खोल रहा हूँ, हाँ मैं राहुल गांधी बोल रहा हूँ, तो वो लोगों को दिल छू गई है लोगों के और बहुत प्यार मिला है सच में।
अच्छा।
और हाँ, ये यात्रा सफल रही और उसका हमने करना।
हेलो गाइज, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं कि आप लोग सब अच्छे ही होंगे। सो फ्रेंड्स, आज हमारे साथ है ये स्पेशल गेस्ट आशिका कुजूर जी। आशिका कुजूर जी के बारे में बता दूं फ्रेंड्स, ये राहुल गांधी जी के साथ में भारत जोड़ो यात्रा में 4000 किलोमीटर पैदल चली है। उनसे जानेंगे आज उनके एक्सपीरियंस के बारे में। तो आशिका कुजूर जी, आपका स्वागत है हमारे चैनल में।
बहुत बहुत धन्यवाद सरोज जी।
जी, आपने ये राहुल गांधी जी के साथ में 4000 किलोमीटर पैदल चली थी, उसका एक्सपीरियंस जानना चाहे जानना चाहेंगे हम।
जी बिल्कुल, मैं chhattisgarh से सबसे कम उम्र की भारत यात्री थी। पूरे देश से 120 लोगों का चयन किया गया था कांग्रेस की तरफ से, जिसमें मुझे भी ऐसा सौभाग्य मिला कि chhattisgarh Congress ने मुझे इस ऐतिहासिक यात्रा में शामिल होने का मौका दिया।
हम्म, हम्म।
और रही बात एक्सपीरियंस की, वो तो बहुत ही अमेजिंग एक्सपीरियंस था। मतलब हमारी जो जनरेशन है, घूमने फिरने वाली जनरेशन है, और अगर कोई बोले कि पूरा देश घूमना है तो ऑब्वियसली हम बैग पैक करके निकल ही जाएंगे।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
पर जब यात्रा शुरुआत करने जा रहे थे हम कन्याकुमारी, तो उस यहाँ से घर से निकलते समय मुझे मन में ये सवाल होते थे कि पैदल चलने से देश में नफ़रत कैसे मिटेगा और लोग कैसे जुड़ेंगे हमसे।
अच्छा, तो जुड़ते गए लोग पैदल चल।
हाँ, फिर जब हम कन्याकुमारी में पहला दिन किए थे तो एक बड़ी सभा हुई थी, तो हमें लगा था अरे चलो ये तो तामझाम हो रहा है, लेकिन दूसरे दिन हम सीरियसली 25 किलोमीटर पैदल चले।
हम्म, हम्म।
पहले हफ्ते पैर में दर्द हो गया जब हम तमिलनाडु निकल रहे थे तो।
राहुल जी भी पैदल चल, चल गए 25 किलोमीटर।
हाँ, ये भी हमें डाउट था कि राहुल जी चलेंगे या नहीं चलेंगे, पर वो सच में चल रहे थे।
हम्म, हम्म। अच्छा,
और आप यकीन नहीं करोगे, पूरे 4000 किलोमीटर same routine, same speed और
मतलब एक दिन का 25 किलोमीटर चलना होता था।
हाँ, लगभग हम 25 किलोमीटर चल लेते थे। और उसमें हम कभी-कभी ब्रेक भी लेते थे बीच में, जो लंच ब्रेक होता था।
हम्म, हम्म।
लेकिन कभी-कभी ऐसा होता था कि हम एक बार शुरू करते थे 6 बजे और 23-25 किलोमीटर हम एक ही बार में चल लेते थे बिना ब्रेक के।
अच्छा।
ऐसा भी होता था हमारे साथ, क्योंकि एक बार हैबिट हो जाने के बाद फिर हम चलने लग जाते थे। कई लोग बोलते थे कि हम लोगों ने यात्रा की नहीं है, हम गाड़ी में सफ़र किए हैं, लेकिन ये यात्रा हमने किसी को दिखाने के लिए नहीं की थी। जिन राज्यों से हम गुजरे हैं, जिन क्षेत्र से हम गुजरे हैं, वहाँ के लोग जानते हैं कि हाँ, हम सच में 25 किलोमीटर 30 किलोमीटर चले हैं, तब जाके हम कश्मीर पहुँचे हैं।
हम्म, हम्म। कितने की काफिला थी होगी लगभग?
अब संख्या बोलेंगे तो आप ना हैरान हो जाओगे। आप 10 मिनट तक भी अगर आप वीडियो बना रहे होते ना, तो भी आपको उतनी ही भीड़ दिखाई देती।
हम्म। अच्छा।
सबसे ज़्यादा इंजॉय हमने केरल में किया था।
अच्छा।
वहाँ के लैंग्वेज, वहाँ के कल्चर और वहाँ जो लोगों का जोश था, इतना उत्साह के साथ उन्होंने यात्रा का स्वागत किया था कि वही उत्साह हमें कश्मीर तक पहुँचने में मदद कर रही थी। क्योंकि एक होता है ना कि शुरुआत अगर अच्छी हो तो आगे के लोग भी देखते हुए जाते हैं। केरल बहुत अच्छा रहा तो कर्नाटक के लोगों ने उससे बढ़ के काम करने की कोशिश की, फिर तेलंगाना, आंध्रा और महाराष्ट्र में जो महाराजा वाला ठाट बाट देखने को मिला, और फिर मध्य प्रदेश के खान पान, ऐसे करते करते हर राज्य में हमने अलग अलग तरह का कल्चर देखा, लोग मिले, लैंग्वेज हर राज्य में बदलते जा रही थी।
हम्म हम्म।
बहुत ही अमेजिंग एक्सपीरियंस रहा। मेरी मेरी जो जनरेशन है वो इस यात्रा को ज़रूर मिस करेगी।
यहाँ से कितने लोग गए थे बताया आपने?
यहाँ से हम लोग सात आठ लोग थे। पहले नहीं, जशपुर ज़िले से दो लोग थे, एक मैं थी और एक रत्ना पैकरा जी थी।
जशपुर विधानसभा की जशपुर जिला से? अच्छा।
वो महिला कांग्रेस की तरफ से गई थी और मुझे राजीव गांधी पंचायती राज संगठन की तरफ से मौका मिला था।
अच्छा।
जी।
और अपने बारे में कुछ बताइए हमारे दर्शकों को।
अ, मैंने 2019 में जनपद पंचायत का चुनाव लड़ा था, जिसमें मुझे जनता का प्यार मिला और मैं सभापति हूँ अभी वर्तमान में। वैसे
जनपद मतलब बीडीसी लड़े थे?
जी जी, बीडीसी।
जी।
और वैसे तो मैं जर्नलिज़्म कर रही थी, मैं नौकरी छोड़ के पॉलिटिक्स में आई हूँ।
हम्म
अब लोग पूछते हैं कि नौकरी छोड़ के क्यों पॉलिटिक्स में, तो ऐसा है कि जो हमारे लोग हैं, मैं आदिवासी हूँ, क्रिश्चियन हूँ, मैंने शहर में पढ़ाई की, रायपुर में, राजधानी में जर्नलिज़्म किया, तो मैं उस समय, मेरा बगीचा है ओड़का, टांगरडी पंचायत पड़ता है, ओड़का गांव।
हम्म हम्म। अच्छा बेसिकली घर घर कहाँ है पूछा नहीं? बगीचा कौन सा पंचायत पड़ता है? ओड़का अच्छा।
हाँ, तो मुझे, मैं हमेशा अपनी पहचान ऐसी बताती हूँ कि मैं छत्तीसगढ़ के जशपुर ज़िले के बगीचा ब्लॉक के टांगरडी पंचायत के ओड़का गांव से हूँ।
हम्म।
एक ऐसा गांव जहाँ पर अभी भी एक जो होता है ना सुविधा, रोड, मेरे घर तक रोड पहुँचा नहीं है।
अच्छा ओड़का गांव कैसे पड़ा उसके बारे में कुछ कहानी है?
<laughs> बोलते तो हैं कि गला पूजते थे <laughs> ऐसा बोलते हैं।
हाँ ऐसे कुछ कहानी रहता है ना ओड़का ओड़का का।
हाँ।
एक वीडियो में बनाया था ओड़का के बारे में।
अच्छा, हाँ, तो वो मेरा ही गांव है।
हाँ हाँ। नहीं मतलब ओड़का पूछते हैं उसके संबंध में बनाया था आपके गांव के बारे में नहीं बनाया था।
अच्छा अच्छा, हाँ, तो कभी आइए हमारे गांव में। हमारे यहाँ ना ओड़का लता भी है, जहाँ ऐसी कहानी बताते थे हमारे दादी लोग कि ओड़का लोग रहते थे तो वो लोग बच्चे लोगों को, वो पत्थर होता है ना, उसके बीच में सुरंग होता है, उसमें छिपा के रखते थे बच्चे लोगों को किडनैप करके।
तो वाकई में पूछते थे? अच्छा। अच्छा।
ऐसी कहानी बताते हैं, मनगढ़ंत कहानी भी हो सकती है, वो हो सकता है हमें डराने के लिए हो, लेकिन हमें तो आज तक डर लगता है उस पत्थर को देख के।
हम्म। हम्म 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 हम्म।
कभी आइएगा ज़रूर ओड़का लता देखने के लिए।
ओड़का लता का बनाएंगे वीडियो ना।
बिल्कुल।
हम्म हम्म। और कुछ हमारे दर्शकों को क्या बोलना चाहेंगे, इस बार चुनाव भी है अभी, तो कांग्रेस का कैसे माहौल लग रहा है?
कांग्रेस का तो पूरे प्रदेश में माहौल है छत्तीसगढ़ में, और अभी जैसे भारत जोड़ो यात्रा का हमने देखा कि कर्नाटक में क्या परिवर्तन हुआ, उस यात्रा के बाद कर्नाटक में छत्तीस कांग्रेस की सरकार बनी, तो वैसे ही अभी पांच राज्यों में इलेक्शन है और छत्तीसगढ़ में तो भूपेश की सरकार भरोसे की सरकार रही है। भूपेश बघेल जी ने इतनी सारी योजनाएं लागू की है जो हर वर्ग को प्रभावित की है। अभी भी हम अगर लोगों के बीच जाते हैं तो कांग्रेस की सरकार की जो योजनाएं हैं उसे लेकर जाते हैं और लोग बहुत खुश हैं इस सरकार से। और जैसे विनय भगत जी के बारे में आज हमने उनका नामांकन भरा है और आज जो रैली हुई है हम लोग यहाँ से पैदल कलेक्ट्रेट तक गए और मुझे सच बताऊँ तो भारत जोड़ो यात्रा की याद आ गई।
हम्म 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 हम्म
वही लोग झंडे पकड़े हैं और नारे लगाते हुए चल रहे हैं, कांग्रेस पार्टी जिंदाबाद, और लोग थक नहीं रहे हैं, बस चले जा रहे हैं, चले जा रहे हैं। भैया सबसे आगे थे विनय भैया, और हम लोग सबसे पीछे थे, तो हम लोग को यात्रा दिखाई दे रही थी और लोगों का जोश दिखाई दे रहा था।
हम्म।
तो मैं बार बार कह रही थी इनको कि भारत जोड़ो यात्रा भी बिल्कुल ऐसी ही थी।
अच्छा।
मतलब हम लोग 25 किलोमीटर लोगों के बीच में जब चलते रहते थे तो हमें थकान महसूस नहीं होती थी।
हम्म हम्म
तो वो यही जोश आज मुझे फिर से देखने को मिला और इसलिए मैं बार बार कह रही थी कि मुझे भारत जोड़ो यात्रा की याद आ गई।
अच्छा। अच्छा, बगीचा क्षेत्र से आए थे आज बहुत लोग?
हाँ हाँ, बहुत लोग आए थे, कम से कम तीस चालीस गाड़ियाँ तो आई होंगी हमारे क्षेत्र से, क्योंकि उधर के लोग ज़्यादा खुश हैं।
जी।
बोलते हैं कि पहली बार एक ऐसा विधायक मिला है जशपुर विधानसभा को जो लोगों तक पहुंच रहा है। भले बहुत ज़्यादा उनको बेनिफिट मिला ना मिला वो अलग बात है, लेकिन एक होता है ना कि हम जिसको चुन के बनाते हैं अपना नेता, वो हमारे सुख दुख में हमारे साथ खड़ा हो। अब विनय भैया जी को देख लो ना, कभी भी किसी भी कार्यक्रम में अगर उनको बुलाते हैं, चाहे वो शादी हो, छठी हो, गमी भी क्यों ना हो, वो पहुंचते ज़रूर हैं। अगर वो खुद नहीं पहुंचते हैं तो श्वेता भाभी को भेज देते हैं, दोनों तरफ मैनेज कर लेते हैं कि ठीक है मैं नहीं जा पाया तो मेरी अर्धांगिनी वहाँ पहुँच रही है। तो इस तरह से लोगों से उनका जुड़ाव है।
हम्म हम्म
ये चीज़ अभी जशपुर में देखने को मिलेगा।
हम्म हम्म। अभी कांग्रेस का कांग्रेस पार्टी की बात करूं तो बहुत लोग बोलते हैं कि बिना भैया पुराने सीनियर लोग को वो सम्मान नहीं दिया, ऐसा कुछ बोलते हैं, ऐसा मेरे को पता नहीं, ऐसा कुछ सही है क्या?
इससे पहले अब ऐसा है कि हर किसी को संतुष्ट नहीं किया जा सकता है।
मतलब कुछ लोग असंतुष्ट है, मतलब असंतुष्ट हैं।
थोड़ी बहुत परिवार में अनबन होती है, हर परिवार में होती है। तो कांग्रेस भी हमारा जो संगठन है वो भी एक परिवार ही है। अब छोटे बड़े के बीच में थोड़ी बहुत अनबन होती है, लेकिन संगठन की जब बात होती है तो हम हमेशा एकजुट होकर खड़े होते हैं, हमेशा। अब मुझे ही देख लीजिए, हमारी भी अनबन होती है, बड़े भाई हैं मेरे, तो थोड़ा बहुत तो मैं मैं भी करूँगी ना तंग उनको, तो एक हक बनता है, हम हक से उनको तंग कर सकते हैं, उनको परेशान कर सकते हैं, लेकिन जब भी ज़रूरत होती है तो हम उनको वही हक से बोलते भी है कि भैया हमको ये ज़रूरत है, हमको ये काम करना है।
हम्म हम्म
तो आज रैली में जो लोग आए थे वो अपनेपन की वजह से आए थे, क्योंकि लोगों का उनसे जुड़ाव है।
और आगे आपका आपका क्या प्लान है आगे का? पॉलिटिक्स में, पॉलिटिक्स कैरियर की बात करूँ तो आगे?
<laughs> अ, नौकरी छोड़ के आई हूँ पॉलिटिक्स में, तो कुछ अच्छा विज़न लेके आई हूँ कि अपने क्षेत्र के लिए काम करना है। इतनी सारी डिग्रीज़ जो मैंने ली है वो अगर मेरे क्षेत्र की जनता की भलाई के लिए नहीं काम आ सकती है तो मेरी डिग्री किस काम की। मैं नौकरी कर रही थी, पैसे कमा रही थी, बहुत अच्छी लाइफ थी, लेकिन एक होता है कि कमी महसूस होती है कि मैं तो चलो पढ़ ली, लेकिन जो मेरे पीछे छोटे भाई बहन हैं गाँव में, जिन जो मेरे साथ खेल कूद के बड़े हुए हैं, उनको वो माहौल नहीं मिल पा रहा है।
हम्म कहाँ से पढ़ाई की आप?
मैं वैसे तो बारहवीं तक यहीं अंबिका बगीचा में पढ़ाई की हूँ और फिर कॉलेज मैंने अंबिकापुर से किया था और फिर पोस्ट ग्रेजुएशन मैंने रायपुर से किया था।
हम्म।
तो जब दो साल मैं रायपुर का माहौल देखी, राजधानी का, तो मुझे लगता था कि यही जो एटमॉस्फेयर है वो हमारे क्षेत्र में क्यों नहीं है, जशपुर ज़िले में क्यों नहीं है।
अच्छा। हम्म हम्म।
ऐसा नहीं है कि यहाँ के बच्चे पढ़ाई लिखाई नहीं करते, यहाँ के बच्चे भी बहुत अच्छा पढ़ते हैं, बहुत अच्छा रैंक लाते हैं, लेकिन उसके बाद एक होता है कि जो लाइफस्टाइल होती है वो बदल नहीं पाती है। तो मैं चाहती हूँ कि जशपुर भी राजधानी जैसा डेवलप हो। मैं शिक्षा पर बहुत ज़्यादा फोकस करती हूँ। मैं अपने पांच पंचायत क्षेत्र जो हैं वहाँ स्कूल में विज़िट करती हूँ, बच्चों से हमेशा मिलते जुलते रहती हूँ। चलो आज मेरे पास बहुत बड़ा पद नहीं है, जनपद पंचायत हूँ, जनपद पंचायत में एक सदस्य ही हूँ, लेकिन मेरी कोशिश रहेगी कि इन फ्यूचर जशपुर में जो व्यवस्था रहे, शिक्षा, स्वास्थ्य, ये एकदम राजधानी की तर्ज पर रहे।
हम्म।
यहाँ भी चमचमाती सड़क हो और बच्चे फर्राटेदार इंग्लिश बोलें। अभी तो आत्मानंद स्कूल जब से भूपेश सरकार ने खोले हैं तब से थोड़ा एक डेवलपमेंट देखने को मिल रहा है। बच्चों की अंग्रेज़ी में बहुत सुधार हुआ है, बहुत अच्छा अंग्रेज़ी बोलते हैं, हमसे तो कहीं ज़्यादा अच्छा बोलते हैं।
हम्म
वैसे मैंने इंग्लिश लिटरेचर किया हुआ है, पर हमारे समय में ऐसा होता था कि सिर्फ पढ़ लिए, पास हो गए और हमारे पास डिग्री है।
हम्म
मेरे पास डिग्री बहुत सारी है, लेकिन एक होता है ना कि नॉलेज भी हो साथ में, तो वो नॉलेज अभी के बच्चों को थोड़ा ज़्यादा अच्छे से मिलने लगा है और कोशिश रहेगी हमारी कि इससे भी ज़्यादा अच्छे से मिले।
हम्म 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 अभी मतलब जनपद जनपद सदस्य हैं तो अगली बार डीडीसी लड़ना चाहेंगे?
जी।
डीडीसी मतलब जिला।
अब जनता ने प्यार दिया तो ज़रूर एक स्टेप बाय स्टेप जाने में बिलीव करती हूँ मैं। जनपद के बाद ज़िला और फिर उसके बाद आगे अगर जनता मौका देती है, प्यार देती है और कांग्रेस संगठन हमारा सहयोग करती है तो ज़रूर मैं जनता के लिए अपना जीवन समर्पित कर चुकी हूँ, तो आगे भी इसी तरह से सेवा करते रहना चाहूँगी। और युवाओं से भी मैं ये आग्रह करना चाहूँगी कि हमारी जो जनरेशन है, मैं जिस जनरेशन से बिलोंग करती हूँ, उनको पॉलिटिक्स से कोई मतलब नहीं होता है।
हम्म हम्म हम्म
कई लोगों के पास अभी तक वोटर आईडी नहीं होगा, इवन 25-30 साल के हो गए होंगे, वो लोग कहते हैं कि हमने कभी वोट नहीं दिया है।
हम्म
तो ये देख के मुझे बहुत अफसोस होता है कि मैं भी तो उसी जनरेशन से हूँ, फिर मैं अपना हर चीज़ त्याग करके मैं उनके लिए स्ट्रगल कर रही हूँ जिनको खुद इस चीज़ से कोई मतलब नहीं है। ये चीज़ देख के मुझे बुरा लगता है, पर फिर भी आज नहीं तो कल उनको ये चीज़ समझ में आएगी कि युवाओं की सहभागिता राजनीति में कितनी ज़्यादा ज़रूरी है, छोटी से छोटी चीज़ के लिए। मतलब बच्चा जब पेट में होता है तब से लेके मरने तक राजनीति प्रभावित होती है जीवन में। आपके, हमारे, हर किसी के जीवन में राजनीति प्रभाव डालती ही है। तो इसलिए युवाओं को चाहिए कि थोड़ा सा नॉलेज रखें राजनीति के बारे में कि हमारे आसपास क्या हो रहा है, हमारा विधायक कौन है, हमारे जनप्रतिनिधि कौन है। कम से कम इतना भी नॉलेज रख लेना तो शायद थोड़ा बहुत चेंज आ सकता है।
हम्म हम्म युवाओं के लिए मतलब यही संदेश है।
बिल्कुल, मैं सबसे ज़्यादा फोकस युवाओं पे करती हूँ क्योंकि मैं भी उसी जनरेशन से हूँ और मैं बहुत अच्छे से रिलेट कर सकती हूँ, क्योंकि कुछ साल पहले तक मैं भी ऐसी थी, बिंदास रहती थी, मेरे को बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता था कि आसपास में क्या हो रहा है, कौन क्या है, जनप्रतिनिधि क्या है। सच बताओ तो जनपद सदस्य को बहुत लोग जानते नहीं हैं, लेकिन ये जो जनपद सदस्य हैं उनके पास तीन चार से तीन से लेकर पाँच पंचायत तक होते हैं जो वहाँ की समस्याओं को जनपद में बैठ के डिस्कस करते हैं।
हम्म
जो जनपद की बैठक होती है, जैसे नल जल योजना हो गई या बिजली से संबंधित कोई सम, समस्या हो गई या सरकार की कोई भी अन्य योजना हो गई, वो जनपद की बैठक में डिस्कशन किया जाता है।
हम्म
आंगनबाड़ी की नियुक्ति जनपद की बैठक में पारित होती है। ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जो जनपद में होती है, लेकिन हमारी
मतलब आपके क्षेत्र में लगभग हर गांव में बिजली पहुंच गई है?
कुछ कुछ जगह अभी भी ऐसे बचे हुए हैं जहाँ कनेक्शन पहुँचाया जा रहा है। जैसे एक दो जगह हैं ऐसे, जैसे मेरा पंचायत क्षेत्र है गुरमा कोना, वहाँ पर कदम बथान थोड़ा पहाड़ी एरिया है, तो वहाँ खंभे तो लग गए हैं लेकिन थोड़ा सा दिक्कत हो जाता है।
अभी तक नहीं पहुंचा है? आपके क्षेत्र में को, पहाड़ी कोरवा जनजाति के लोग हैं?
हाँ जी बिल्कुल। क-
उसका स्थिति कैसा है लगभग?
अभी आए हुए थे रैली में वो लोग भी, मतलब एक होता है ना कि हम अपना कल्चर छोड़ते नहीं हैं, तो वो लोग वहीं रहना पसंद करते हैं जहाँ उनका मूल है, तो हम उनको विस्थापन तो कर नहीं सकते, तो जो जहाँ है उनको वहाँ पर सुविधा देने की कोशिश करते हैं। सरकार चावल दे रही है, रोज़गार दे रही है, मनरेगा में कितना काम करते हैं लोग। मनरेगा एकदम मतलब आज के लोगों के लिए जो कांग्रेस की सरकार ने किया मनरेगा लाके, वो बहुत अच्छा काम किया है।
हम्म।
ऊपर से chhattisgarh सरकार पचास दिन का काम एक्स्ट्रा भी देती है, तो इससे डेढ़ सौ दिन का रोज़गार तो मिल ही जाता है लोगों को। तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जो उनके लाइफस्टाइल को सुधार रही है। और शिक्षा, कोरवा लोगों के लिए शिक्षा की भी व्यवस्था है, निःशुल्क सुविधा होती है रहने की, आवास की, साथ में जैसे ही उनकी पढ़ाई ख़त्म होती है उनकी नौकरी भी लगती है। अभी हमारे ही क्षेत्र हाँ, बहुत लोगों की लगी है।
अभी लगी क्या नौकरी आपके क्षेत्र के किसी को कोरवा?
अभी भूपेश सरकार जब, भूपेश जी जब आए थे बगीचा, तो जनदर्शन में एक लड़की ने मांग की थी, कोरवा लड़की थी, संध्या नाम था उसका। उसने कहा था कि वो पढ़ी लिखी है लेकिन उसकी नौकरी लगी नहीं है, तो भूपेश जी ने उनको उसी समय आश्वासन दिया था कि बहुत जल्द कोरवा लोगों के लिए नियुक्ति निकाली जाएगी, और दो तीन महीने के अंदर ही उनको नियुक्ति दी गई। विनय भगत जी गए हुए थे नियुक्ति पत्र देने के लिए हमारे क्षेत्र में।
अच्छा, दिहाड़ी कोरवा खाली है कि पहाड़ी कोरवा खाली है?
जी। बिहारी कोरवा को मिला था नौकरी।
पहाड़ी कोरवा है कि नहीं?
पहाड़ी कोरवा भी हैं पाट तरफ में, मेरे पंचायत क्षेत्र में कम है, मतलब बिहारी कोरवा मेरे क्षेत्र में है।
अच्छा तो आशिका जी, ये भारत जोड़ो यात्रा का जो उद्देश्य था वो सफल हो गया, हो पाया क्या?
जी।
क्या लगता है आपको?
बिल्कुल, भारत जोड़ो यात्रा नफ़रत के बाज़ार में मोहब्बत की दुकान खोलने के लिए की गई थी, और जो तमिलनाडु में प्यार मिला, और वैसे ही चौदह राज्यों में हम पैदल चले, चार हज़ार किलोमीटर, पूरे पाँच महीने लगे थे। अब अगर हमें प्यार नहीं मिलता जनता का तो शायद हम यात्रा पूरी नहीं कर पाते, लेकिन जब हम कश्मीर पहुँचे तो वहाँ भी जनता का वही प्यार मिला। और जो कश्मीर को लेकर अफवाहें होती है वो बिल्कुल भी वहाँ वैसा हमें माहौल नहीं लगा, वहाँ भी हमें उतनी ही मोहब्बत देखने को मिली। तो जो राहुल जी कहते हैं ना कि नफ़रत के बाज़ार में मोहब्बत की दुकान खोल रहा हूँ, हाँ मैं राहुल गांधी बोल रहा हूँ, तो वो लोगों को दिल छू गई है लोगों के, और बहुत प्यार मिला है सच में।
अच्छा
और हाँ, ये यात्रा सफल रही और उसका हमने कर्नाटक में देखा ही, और अभी पांच राज्यों में भी देखने को मिलेगा। भारत जोड़ो यात्रा का ही असर होगा ये।
अच्छा, और जशपुर आएंगे क्या अभी फिलहाल राहुल गांधी?
अब स्टार प्रचारक हुए हैं तो मैं भी जशपुर का तो नहीं कह सकती, पर chhattisgarh ज़रूर आएंगे। अभी आते ही रहते हैं, दो तीन बार आना हो गया। प्रियंका जी भी आ चुकी हैं, खड़गे जी भी दो बार आ चुके हैं अभी जब से ये चुनाव की घोषणा हुई है। हो सकता है कि यहाँ भी आ जाएं।
ये एक कांग्रेस में है स्टार गोविंदा जी, गोविंदा जी को बुलाइए ना।
<laughs>
गोविंदा जी डांसर अपने हीरो,
को, कोशिश करेंगे, अगर जशपुर की जनता चाहती है कि गोविंदा जी को बुलाए तो हम पूरी कोशिश करेंगे।
हमारे जशपुर विधायक भी डांस करते हैं गोविंदा टाइप से, तो उनको
अ, वो छोटे छोटे गोविंदा हैं हमारे विधायक जी, उनका डांस बहुत दूर दूर तक फेमस है। हमारे कुछ मित्र हैं नॉन पॉलिटिकल जो अदर स्टेट के हैं, वो लोग भी कहते हैं अच्छा वो जो चश्मा लगा के डांस करते हैं वो वाले विधायक हैं तुम्हारे, तो हम कहते हैं हाँ वो हमारे ही विधायक हैं। <laughs> तो उनका डांस बहुत फेमस है। और श्वेता भाभी के गाने आपने सुने होंगे, मतलब सिंगर फेल हो जाए उनके सामने, वो एक जो माहौल बना देती हैं लोगों के बीच में अपनी मधुर आवाज़ से, वो भी नहीं मैं नहीं गाती।
आप भी गाते हैं गाना वाना?
<laughs> मैं ताली बजाती हूँ।
<laughs> और अपना आपका कुछ पर्सनल शायरी कोई स्टेज में
जी। आ, वैसे तो मैं मोटिवेशनल चीज़ें ही बोलती हूँ बच्चों को संबोधित करने के लिए।
कुछ एक आध? हाँ ये
आ, वैसे तो मैं ज़्यादातर दो तीन लाइन ही बोलती हूँ मोटिवेशनल, पर महिलाओं से रिलेटेड अगर कभी रहा, स्कूल में जाना रहा या महिलाओं को संबोधित करना रहा, तो मैं कुछ पंक्तियाँ उनको सुनाती हूँ, मैं आपको भी सुनाना चाहूँगी।
जी हम्म हम्म सुनाइए जी, सुनाइए
आज भी औरतें मांग रही हैं आज़ादी, बेटियों को जन्म देने की और उसके जन्म पर जश्न मनाने की, मन माफिक शिक्षा प्राप्त करने की और करियर बनाकर अपने पैरों पर खड़े होने की, अपने पैसों को अपने इच्छा अनुसार खर्च करने की, जीवन साथी चुनने की और खुद की ज़िंदगी से जुड़ी तमाम मसलों पर निर्णय लेने की, अपने सपनों को पूरा करने की आज़ादी, किसी मुद्दे पर बेबाक राय रखने की और समाज में पुरुषों के बराबर सम्मान पाने की आज़ादी, अपने ऊपर होने वाले शोषण, अत्याचार, दमन का प्रतिरोध करने और उससे मुक्ति पाने की आज़ादी। आज भी औरतें मांग रही हैं आज़ादी।
जी, बहुत अच्छा मोटिवेशन स्पीच है, धन्यवाद। बाकी फ्रेंड्स आज के लिए बस इतना ही, बाकी फिर कभी दोबारा मुलाकात करेंगे आशिका जी से।
ओड़का लताइएगा।
बाकी और का लता आके बाकी आज का वीडियो आपको कैसे लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और बाकी बहुत जल्द मिलते हैं आशिका जी से भी और नेक्स्ट वीडियो में भी मिलते हैं।
बहुत बहुत धन्यवाद।